नमस्कार दोस्तों, reet mains या अध्यापक भर्ती परीक्षा लेवल प्रथम व लेवल द्वितीय के लिए हम देख रहे हैं राजस्थान का इतिहास और आज हमारी क्लास रहेगी 18 नंबर दोस्तों, जिसमें आज टॉपिक रहने वाला है प्रजा मंडल। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक दोस्तों। राजस्थान के जो प्रजामंडल आंदोलन हुए उन सभी के बारे में आज की इस क्लास में हम अध्ययन करने वाले हैं, इसलिए अंत तक सभी साथी बने रहें। बाकी की क्लासें आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और जो साथी इनकी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं वो Kuchaman online classes ऐप के स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हिंदी ग्रंथ अकादमी, आरबीएसई और एनसीईआरटी पर आधारित हमारी ये क्लास रहने वाली है। तो मित्रों आज का जो टॉपिक है वो है प्रजामंडल आंदोलन। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये प्रजामंडल अर्थ क्या होता है इसका। प्रजा द्वारा बनाए गए मंडल। प्रजामंडल का अर्थ क्या है? प्रजा के द्वारा बनाए गए मंडल दोस्तों। इनका जो मुख्य उद्देश्य था वो था देसी रियासतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना करना था दोस्तों। रियासतों के अंदर जो कुशासन चल रहा था उसके विरुद्ध उत्तरदायी शासन की स्थापना हो, इसी के लिए प्रजामंडल आंदोलन है वो होते हैं दोस्तों। 1927 में मुंबई में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद का क्या किया गया था? गठन किया गया था। 1927 की बात कर रहा हूं मैं, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है पहले। 1928 में इसकी प्रांतीय इकाई राजपूताना देसी राज्य लोक परिषद का गठन हुआ दोस्तों। अब देखिए यहां पे जो क्वेश्चन है वो आपका रहा ये, 1927 में तो मुंबई के अंदर हुआ अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, और 1928 में जो राजपूताना देसी राज्य लोक परिषद है इसकी गठन किया गया, जिसका प्रथम अधिवेशन 1931 के अंदर अजमेर के अंदर रामनारायण चौधरी की अध्यक्षता में हुआ दोस्तों। इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए ये, और सीधा क्वेश्चन है जो बन सकता है यहां से। आगे देखिए मित्रों, आगे हम देखते हैं तो 1938 ईस्वी में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में कांग्रेस ने देसी रियासतों में चल रहे आंदोलनों का समर्थन, अपना समर्थन है वो दिया था दोस्तों। तो यहां से देखिए आप, कांग्रेस ने जो ये आंदोलन है 1931 से शुरू हो गए थे प्रजामंडल आंदोलन, 1938 के अंदर समर्थन दिया था हरिपुरा अधिवेशन के अंदर। अब एक एक प्रजामंडल के बारे में हम अध्ययन करेंगे और सभी प्रजामंडलों के बारे में चलते जाएंगे। सबसे पहले जो प्रजामंडल आ रहा है हमारा, वो आ रहा मेवाड़ प्रजामंडल दोस्तों।
सबसे इंपॉर्टेंट प्रजामंडल रहता है मेवाड़ प्रजामंडल। मेवाड़ प्रजामंडल 24 अप्रैल 1938 को माणिक्यलाल वर्मा के प्रयासों से मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की गई दोस्तों। पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, ध्यान से देखिए, 24 अप्रैल 1938, तो याद आपको जो रखना है वो है 1938। सीधा क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा, मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब की गई या मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की, तो दोनों ही क्वेश्चन आपके लिए क्या रहेंगे, इंपॉर्टेंट ये बन सकते हैं दोस्तों। तो मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना 1938 के अंदर माणिक्यलाल वर्मा के प्रयासों से की गई और जो माणिक्यलाल वर्मा है उनको मेवाड़ का गांधी कहा जाता है। प्रथम अध्यक्ष किनको बनाया गया है? बलवंत सिंह मेहता को। संविधान की प्रतिलिपि पर सर्वोत्तम हस्ताक्षर करने वाले बलवंत सिंह मेहता ही थे दोस्तों। समझ गए यहां से। उपाध्यक्ष बनाए गए थे भूरेलाल भैया को दोस्तों। उपाध्यक्ष कौन बने? भूरेलाल भैया बने दोस्तों। महामंत्री बने थे माणिक्यलाल वर्मा, जिनके प्रयासों से प्रजामंडल की स्थापना हुई है, वही क्या बने इसमें, महामंत्री बने दोस्तों। समझ गए यहां से। आगे चलिए मित्रों, आगे देखते हैं। मेवाड़ सरकार ने प्रजामंडल पर दमन चक्कर चलाया, मेवाड़ सरकार ने दोस्तों, और 24 सितंबर 1938 को इस पर प्रतिबंध लगा दिया। 24 सितंबर 1938 में ही इस प्रजामंडल को गैर कानूनी घोषित करके इस पर क्या लगा दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया दोस्तों। माणिक्यलाल वर्मा को मेवाड़ से निष्कासित कर दिया। माणिक्यलाल वर्मा है उनको क्या कर दिया, निष्कासित कर दिया। और जो भूरेलाल भैया थे ना उपाध्यक्ष, उनको गिरफ्तार किया और सराड़ा का किला है जिसको उदयपुर में या मेवाड़ का काला पानी कहा जाता है, उसके अंदर कैद कर दिया गया। याद रखना यहां से देखिए, यहां पे जो यहां पर जो है माणिक्यलाल वर्मा जिनके संस्थापक है, जो इस, जिन्होंने स्थापना की, उनको तो निष्कासित कर दिया गया। जो उपाध्यक्ष थे भूरेलाल भैया, उनको सराड़ा के किले में कैद कर दिया गया दोस्तों। आगे देखिए, तो माणिक्यलाल वर्मा को निष्कासित किया तो उन्होंने अजमेर को मेवाड़ प्रजामंडल का अस्थायी कार्यालय बनाया। वहां से कहां आगे, वहां से कहां आगे दोस्तों, अजमेर आगे, और अजमेर के अंदर अस्थायी कार्यालय उन्होंने बना लिया दोस्तों। और यहीं पर मेवाड़ का वर्तमान शासन नामक पुस्तक लिखी। माणिक्यलाल वर्मा की पुस्तक है मेवाड़ का वर्तमान शासन, और वो पुस्तक लिखी गई थी अजमेर के अंदर दोस्तों। मेवाड़ प्रजामंडल को गैर कानूनी घोषित करने पर प्रजामंडल ने सरकार को अल्टीमेटम दिया कि यदि प्रजामंडल से प्रतिबंध नहीं हटाया गया तो सत्याग्रह प्रारंभ किया जाएगा दोस्तों। समझ गए यहां से।
सत्याग्रह का उन्होंने कह दिया। 4 अक्टूबर 1938 की बात है ये, 4 अक्टूबर 1938 के अंदर ये चेतावनी सरकार को दी गई दोस्तों। और इसी दिन होता है जिसमें प्रथम सत्याग्रही कौन बनते हैं दोस्तों? रमेश चंद्र व्यास दोस्तों, भीलवाड़ा के थे ये। अल्टीमेटम का समय समाप्त होने पर से पहले ही भूरेलाल भैया को गिरफ्तार करके सराड़ा के किले, जिसको मेवाड़ का काला पानी कहते हैं, उसमें क्या कर दिया गया? नजरबंद कर दिया गया। विजयादशमी के दिन मेवाड़ प्रजामंडल ने सत्याग्रह प्रारंभ किया। भीलवाड़ा का जो रमेश चंद्र है वो मेवाड़ प्रजामंडल का क्या बना? प्रथम सत्याग्रही बना दोस्तों। देखिए रमेश चंद्र हो गया एक तो, रमेश चंद्र व्यास हो गया। इसके अलावा माणिक्यलाल वर्मा की पत्नी थी नारायणी देवी वर्मा, नारायणी देवी वर्मा दोस्तों, पुत्री थी स्नेहलता वर्मा और एक थी भगवती देवी विश्नोई। इन तीनों महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया गया दोस्तों। समझ गए यहां से। उदयपुर के अतिरिक्त नाथद्वारा, भीलवाड़ा, जाजपुरा, जाजपुर, चित्तौड़ आदि मेवाड़ प्रजामंडल के क्या बने? प्रमुख केंद्र थे दोस्तों। नाथद्वारा में पुरुषों के साथ साथ महिलाओं ने भी प्रजामंडल आंदोलन में भाग लिया था। यह भी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। नाथद्वारा में जो प्रजामंडल आंदोलन थे उसके अंदर पुरुषों के साथ महिलाओं ने भी भाग लिया था दोस्तों। आगे देखिए, मेवाड़ राज्य से बाहर प्रजामंडल की चार शाखाएं स्थापित की गई। कौन कौन सी? मुंबई, जलगांव, अकोला और नागपुर दोस्तों। महाराष्ट्र के अंदर मुंबई, जलगांव, अकोला व जो नागपुर है, यहां पर चार शाखाएं मेवाड़ राज्य प्रजामंडल की स्थापित की गई दोस्तों। चौबीस, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को माणिक्यलाल वर्मा की पत्नी नारायणी देवी व उनकी ज्येष्ठ पुत्री स्नेहलता को प्रजामंडल आंदोलन में भाग लेने के कारण राज्य से निष्कासित कर दिया गया। जब सत्याग्रह होता है तो नारायणी देवी वर्मा है, स्नेहलता है, ये भाग लेती है तो इनको राज्य से निष्कासित कर दिया जाता है दोस्तों। आगे चलिए, आगे देखते हैं। फरवरी उन्नीस सौ उनचालीस में, फरवरी उन्नीस सौ उनचालीस में देवली के निकट ऊंचा गांव में पुलिस ने माणिक्यलाल वर्मा को गिरफ्तार कर लिया। देख लीजिए यहां से कब से किया है, फरवरी उन्नीस सौ उनचालीस में देवली के निकट दोस्तों। यहां से इन्हें पहले उदयपुर सेंट्रल जेल और बाद में कुंभलगढ़ भेज दिया गया। कुंभलगढ़ के अंदर इनको क्या किया गया, नजरबंद किया गया दोस्तों। कुछ समय पश्चात मेवाड़ के महाराणा ने माणिक्यलाल वर्मा को रिहा कर मेवाड़ प्रजामंडल को क्या कर दिया, वैधानिक दर्जा दे दिया दोस्तों।
जो प्रजामंडल 1938 में बनाया उसको वैधानिक दर्जा मिला 1941 के अंदर। अब होता है मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन दोस्तों। 1941 ईस्वी में मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन है वो कहां पर हुआ? उदयपुर के अंदर दोस्तों, जिसकी अध्यक्षता की गई थी माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा। अध्यक्षता किसने की? माणिक्यलाल वर्मा दोस्तों। और इस अधिवेशन में इस अधिवेशन में भाग लेने के लिए जेबी कृपलानी और विजय लक्ष्मी पंडित है वो भी आए दोस्तों। समझ गए? ये प्रथम अधिवेशन कब हुआ है? 1938 में स्थापना, 1941 में प्रथम अधिवेशन कहां पर? उदयपुर के अंदर। अध्यक्षता माणिक्यलाल वर्मा ने की दोस्तों। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में माणिक्यलाल वर्मा की पत्नी नारायणी देवी अपने छह माह के पुत्र दीनबंधु के साथ जेल गई थी दोस्तों। 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन होता है, माणिक्यलाल वर्मा की पत्नी थी नारायणी देवी, छह माह के अपने पुत्र के साथ जेल में गई थी दोस्तों। और इसी समय 1942 में जो भारत छोड़ो आंदोलन है उस समय माणिक्यलाल वर्मा ने कहा था, हम मेवाड़ी है और मेवाड़ हर बार हर हर महादेव बोलता है और इस बार भी बोलेगा दोस्तों। याद रख लेना, हम मेवाड़ी है और हर मेवाड़ी और मेवाड़ी हर बार हर हर महादेव बोलता है और इस बार भी बोलेगा। ये कथन किसका है? माणिक्यलाल वर्मा का है। 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन था उस समय का कथन है दोस्तों। समझ गए यहां पे? अब देखिए यहां पे 1946 में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद का अधिवेशन उदयपुर में हुआ, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई। तो अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद, इसका जो अधिवेशन है ये सातवां अधिवेशन है दोस्तों। कौन सा है? सातवां अधिवेशन है, जो 31 दिसंबर 1945 से 1 जनवरी 1946 के मध्य होता है उदयपुर के अंदर, और अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसकी की जाती है दोस्तों। समझ गए आप यहां से? यह था आपका मेवाड़ प्रजामंडल दोस्तों। अगले प्रजामंडल की ओर बढ़ते हैं तो हमारे आ रहा है जयपुर प्रजामंडल, सबसे पहले स्थापित प्रजामंडल। यही क्वेश्चन यहां से सर्वाधिक पूछा भी जाता है दोस्तों। तो देखिए, जयपुर प्रजामंडल का गठन 1931 के अंदर कपूर चंद पाटनी ने किया, लेकिन यह प्रजामंडल राजनीतिक दृष्टि से सफल नहीं रहा। इसकी भूमिका केवल खादी प्रचार तक सीमित रही। यहां से देखिए, जो आपका जयपुर प्रजामंडल है वो राज्य का ये मानो पहला प्रजामंडल है जिसकी स्थापना 1931 में की गई थी दोस्तों। समझ गए यहां से?
1931 में जयपुर प्रजामंडल की क्या होती है? स्थापना होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये, कपूरचंद पाटनी के द्वारा दोस्तों, समझ गए। यहां पे 1936 के अंदर जमनालाल बजाज व हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन किया गया। 1936 के अंदर इसका पुनर्गठन हुआ, किसके प्रयासों से? जमनालाल बजाज व हीरालाल शास्त्री के प्रयासों से दोस्तों। अब देखिए, और चिरंजीलाल मिश्र को इसका प्रथम अध्यक्ष बनाया गया। कुछ दिन चिरंजीलाल मिश्र अध्यक्ष रहे, फिर जमनालाल बजाज है वो बन जाते हैं इसके अध्यक्ष दोस्तों, समझ गए यहां से। और सचिव बनते हैं हीरालाल शास्त्री, सचिव हीरालाल शास्त्री बनते हैं। 1938 में जमनालाल बजाज ने जयपुर प्रजामंडल की क्या की? अध्यक्षता की 1938 के अंदर दोस्तों। अब देखिए यहां पर होता है जेंटलमैन एग्रीमेंट, भद्र पुरुष समझौता। जेंटलमैन एग्रीमेंट का अर्थ होता है भद्र पुरुष समझौता दोस्तों। और यह भी क्या रहेगा आपके लिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। भद्र जो पुरुष समझौता है, यहां से भी क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। चलते हैं इसके बारे में देख लेते हैं कब होता है ये। ये समझौता 1942 में जयपुर रियासत के प्रधानमंत्री सर मिर्जा इस्माइल, जो आधुनिक राजा जयपुर के क्या है निर्माता है, वह हीरालाल शास्त्री के मध्य हुआ था जेंटलमैन एग्रीमेंट दोस्तों। अब देखिए जेंटलमैन एग्रीमेंट, इसका जो उद्देश्य था वो ये था कि इस समझौते के तहत जयपुर प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया और जयपुर महाराजा ने शासन में जनता की भागीदारी को शामिल करने की बात कही। जेंटलमैन एग्रीमेंट होता है कि जो भारत छोड़ो आंदोलन होना 1942 में, उसके अंदर प्रजामंडल भाग ना ले, इसी के लिए ये जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ 16 सितंबर 1942 को, 16 सितंबर 1942 को दोस्तों। इस बात, इस बात से नाराज होकर प्रजामंडल के कुछ सदस्यों ने बाबा हरिश्चंद्र के नेतृत्व में आजाद मोर्चे का गठन किया, जिसने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया। अब देखिए यहां पे आजाद मोर्चा आ गया हमारे। आजाद मोर्चा दोस्तों कहां पर है आजाद मोर्चा? ये रहा। कब हुई इसकी स्थापना? 1942 के अंदर। किसने? बाबा हरिश्चंद्र ने। ये रही बाबा हरिश्चंद्र के नेतृत्व में गठन करता है ये। इनके अलावा रामकरण जोशी है, दौलतमल भंडारी है, इन्होंने इसमें भाग लिया था दोस्तों। ये भी इंपॉर्टेंट है, समझे आप। यहां से एक क्वेश्चन यहां से देखिए, 1944 के अंदर जो जयपुर प्रजामंडल है ना, इसकी महिला अध्यक्षता बनी थी दोस्तों जानकी देवी बजाज। कौन बनी थी? जानकी देवी बजाज दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू के प्रयासों से 1945 में आजाद मोर्चा पुनः जयपुर प्रजामंडल में शामिल हो गया दोस्तों। और 1946 के अंदर 1946 के अंदर जो जयपुर के प्रधानमंत्री थे के एम मुंशी, उन्होंने उत्तरदायी शासन की घोषणा है वो कर दी दोस्तों। यह था जयपुर प्रजामंडल। अगला प्रजामंडल आ रहा है हमारे डूंगरपुर प्रजामंडल दोस्तों। डूंगरपुर प्रजामंडल इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे दो तीन है जो कांड होते हैं, इस वजह से यहां से आपको क्वेश्चन है वो देखने को मिल भी सकता है दोस्तों। देखिए 1 अगस्त 1944 को, 1 अगस्त 1944 की बात हो रही है जो डूंगरपुर प्रजामंडल है इसकी दोस्तों। 1 अगस्त 1944 श्री हरिदेव जोशी, भोगीलाल पंड्या व गौरीशंकर उपाध्याय के नेतृत्व में डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई है? कब हुई है? 1944 के अंदर। किनके प्रयासों से? किनके प्रयासों से हुई है दोस्तों? देखिए भोगीलाल पांड्या, हरिदेव जोशी और गौरीशंकर उपाध्याय। ये भोगीलाल पांड्या वही है जिनको वागड़ का गांधी कहते हैं हम, जिनको वागड़ का गांधी कहते हैं दोस्तों। समझ गए यहां पे? भोगीलाल पांड्या वागड़ का गांधी डूंगरपुर प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष बनाए गए। भोगीलाल पांड्या है, इनको प्रथम अध्यक्ष बनाया जाता है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। जो 1944 में स्थापना हुई डूंगरपुर प्रजामंडल की, संस्थापक थे भोगीलाल पांड्या, गौरीशंकर उपाध्याय, हरिदेव जोशी ये अन्य थे और अध्यक्ष बने थे वो बने थे भोगीलाल पांड्या दोस्तों। यहां पर नाम आ रहा है भोगीलाल पांड्या। देखिए एक आदिवासी छात्रावास की बात आती है, आदिवासी छात्रावास, आदिवासी जो छात्रावास है इसकी स्थापना भोगीलाल पांड्या ने की थी। कब की थी? 1919 के अंदर। पहला क्वेश्चन हो गया आपके लिए। इसके अलावा 1935 के अंदर भोगीलाल पांड्या ने हरिजन सेवा संघ, हरिजन सेवा संघ, हरिजन सेवा संघ और वागड़ सेवा मंदिर, वागड़ सेवा मंदिर की स्थापना की। समझ गए यहां से? ये चीजें याद रखनी है। आदिवासी छात्रावास 1919, वागड़ सेवा संघ और हरिजन सेवा संघ है ये 1935, इनकी स्थापना भोगीलाल पांड्या के द्वारा ही की गई थी दोस्तों। समझ गए यहां से?
अब देखिए यहां से मैं जानकारी दे दूं, जो डूंगरपुर प्रजामंडल है इसका जो प्रथम अधिवेशन है, प्रथम अधिवेशन है वो 1946 में हुआ था। कब हुआ था? 1946 में। अध्यक्षता भोगीलाल पांड्या ने की। अध्यक्षता किसने की? भोगीलाल पांड्या ने दोस्तों। अब देखिए जो वागड़ सेवा संघ है, वागड़ सेवा संघ, उसके तत्वाधान में पाठशालाएं खोली गई थी और उन्हीं पाठशालाओं को लेकर ये दो कांड होते हैं। जो पहला है पुनवाड़ा कांड मई उन्नीस सौ सैंतालीस, पुनवाड़ा कांड 30 मई उन्नीस सौ सैंतालीस। देखिए यहां पे राजस्थान सेवा संघ द्वारा संचालित पाठशाला को बंद कराने गए रियासत के सैनिकों ने अद्याराम शिवराम भील की पिटाई की। यह था पुनवाड़ा कांड। दूसरा कांड होता है रास्तापाल कांड दोस्तों, 19 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। रास्तापाल कहां पर है? रास्तापाल है आपके डूंगरपुर में। कहां पर है ये रास्तापाल? डूंगरपुर के अंदर है दोस्तों, रास्तापाल डूंगरपुर में। यह भी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। 19 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को पाठशाला बंद कराने गए सैनिकों ने अध्यापक नानाभाई काट की क्या कर दी? हत्या कर दी। नानाभाई खाट की दोस्तों। कर दूसरे अध्यापक सेगाबाई को ट्रक के पीछे बांधकर घसीटा दोस्तों। कालीबाई नामक भील बालिका ने अपनी हंसिया से रस्सी को काट दिया। वह स्वयं जो है सैनिकों की गोलियों का क्या हो गई? शिकार हो गई दोस्तों। अब देखिए यहां पे डूंगरपुर में गेब सागर के निकट पर कालीबाई की प्रतिमा स्थापित है, काले पत्थर से निर्मित। जो गेब सागर झील है डूंगरपुर में, उसके किनारे पर है दोस्तों। और कालीबाई को कहा जाता है साक्षरता की देवी, साक्षरता की देवी कालीबाई को कहा जाता है दोस्तों। जब ये शिक्षक को बचाते हुए वीरगति को प्राप्त होती है, उस समय कालीबाई की उम्र थी मात्र तेरह वर्ष दोस्तों। राजस्थान सरकार शिक्षा के क्षेत्र में कालीबाई नाम से बालिका पुरस्कार भी देती है 2005 से। 2005 से बालिका पुरस्कार भी दिए जाते हैं दोस्तों। यह था हमारा डूंगरपुर प्रजामंडल। अगला प्रजामंडल आता है हमारा अलवर प्रजामंडल दोस्तों। यह भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके। जो अलवर प्रजामंडल है इंपॉर्टेंट है और अच्छा क्वेश्चन यहां से भी देखने को आपको मिल सकता है दोस्तों। तो चलते हैं अलवर प्रजामंडल में। अलवर राज्य में जनजागृति के जनक पंडित हरिनारायण शर्मा थे दोस्तों। अलवर में जनजागृति पैदा की थी पंडित हरिनारायण शर्मा ने, समझे यहां से। अब देखिए आगे यहां पे 1923 में इन्होंने मंदिरों में दरवाजे हरिजनों के लिए खोल दिए थे। पंडित हरिनारायण शर्मा है, उन्होंने 1923 के अंदर क्या किया, जो भी मंदिर थे उनके दरवाजे हरिजनों के लिए खोल दिए थे दोस्तों। समझ गए यहां पे।
इन्होंने अस्पृश्यता निवारण संघ, वाल्मीकि संघ और आदिवासी संघ की क्या की स्थापना की। इन तीन संघों की स्थापना पंडित हरिनारायण शर्मा के द्वारा की गई थी दोस्तों। आगे चलते हैं। 26 जनवरी 1931 में ब्रिटिश भारत की तरह अलवर रियासत में भी हरिनारायण शर्मा के नेतृत्व में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। 26 जनवरी 1931 को जिस प्रकार ब्रिटिश भारत में मनाया जाता है, उसी प्रकार हरिनारायण शर्मा के नेतृत्व में अलवर रियासत में भी स्वतंत्रता दिवस है वो मनाया गया था दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अलवर रियासत की बात करते हैं। 1938 में हरिनारायण शर्मा व कुंज बिहारी मोदी के नेतृत्व में अलवर प्रजामंडल की स्थापना होती है दोस्तों 1938 के अंदर दोस्तों। 1938 में अलवर प्रजामंडल की स्थापना हुई है। संस्थापक है हरिनारायण शर्मा, कुंज बिहारी मोदी। समझ गए, उत्तरदायी सरकार की स्थापना के लिए दोस्तों। अब देखिए आगे, अलवर राज्य में प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन खेरतल में भवानी शंकर शर्मा की अध्यक्षता में होता है। खेरतल के अंदर पहला अधिवेशन होता है अलवर प्रजामंडल का 1944 के अंदर। कब हुआ था ये? 1944 के अंदर दोस्तों। अध्यक्षता भवानी शंकर शर्मा और इसमें जुगल किशोर चतुर्वेदी है वो भाग लेने आए थे दोस्तों। समझे यहां पर, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके अलावा 1946 की अगर हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पे अलवर प्रजामंडल दूसरा ऐसा प्रजामंडल था जिसने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग, पहला जयपुर, दूसरा अलवर। अब देखिए 1946 में खेड़ा मंगल सिंह गांव है, खेड़ा मंगल सिंह, वहां पर भी सम्मेलन का आयोजन किया गया था दोस्तों, जहां से कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए अलवर प्रजामंडल का है वो है 8 फरवरी 1946 दमन विरोधी दिवस इस दिन है अलवर प्रजामंडल या अलवर रियासत के अंदर मनाया गया था, दमन विरोधी दिवस दोस्तों। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रह सकता है। अगला जो प्रजामंडल आता है वो आता है हमारा कोटा प्रजामंडल। यह भी इंपॉर्टेंट प्रजामंडल आपके लिए रहने वाला है और यहां से भी अच्छा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, तो ध्यान से देखिए कोटा प्रजामंडल को। कोटा प्रजामंडल 1934 में पंडित नयनुराम शर्मा, 1934 में पंडित नयनुराम शर्मा कोटा क्षेत्र में जनजागृति का जो श्रेय जाता है वो जाता है पंडित नयनुराम शर्मा को। तो पंडित नयनुराम शर्मा व अभिन हरि ने, किसने? अभिन हरि ने दोस्तों हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना की थी 1934 के अंदर।
समझे यहां से, जिसकी प्रथम अध्यक्ष हाजी फैज महमद को बनाया गया था दोस्तों। जो यहां पर आपका हाड़ौती प्रजामंडल, कोटा प्रजामंडल तो आपके आएगा उन्नीस सौ उनचालीस में, अभी जिसकी स्थापना हुई है वो था हाड़ौती, बूंदी और कोटा को मिलाकर दोस्तों। इसके बाद आएगा आपका कोटा प्रजामंडल, याद रखना है उन्नीस सौ चौंतीस में हाड़ौती प्रजामंडल। इस प्रजामंडल के नेतृत्व में कोटा राज्य में बेगार विरोधी आंदोलन है वो चलाए जाते हैं दोस्तों, बेगार विरोधी आंदोलन, समझे यहां से। 1935 के अंदर जो हाड़ौती है वह कोटा, हाड़ौती वह कोटा को अलग अलग किया गया था। कब? 1935 में। हाड़ौती अलग, कोटा अलग। तो उन्नीस सौ उनचालीस में पंडित नयनूराम शर्मा वह अभिनरी ने कोटा प्रजामंडल की स्थापना की, जिसका प्रथम अधिवेशन मांगरोल बारा में आयोजित किया गया था दोस्तों। उन्नीस सौ उनचालीस में पंडित नयनूराम शर्मा और अभिनरी के नेतृत्व में कोटा राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई। उस समय कोटा के शासक थे उमेद सिंह द्वितीय। कौन थे? उमेद सिंह द्वितीय। उन्नीस सौ उनचालीस में ही प्रथम अधिवेशन होता है मांगरोल बारा में, किसकी अध्यक्षता में? नयनूराम शर्मा की अध्यक्षता में दोस्तों। महिलाओं का सम्मेलन भी होता है उसी समय, उसके अंदर अध्यक्षता करती है शारदा भार्गव दोस्तों। कौन करती है? शारदा भार्गव। मांग एक रखी गई थी शारदा भार्गव के द्वारा, वो रखी गई थी कि छह वर्ष के बालकों के लिए अनिवार्य शिक्षा है वो लागू की जाए दोस्तों। राइट टू द रिकॉल का प्रथम प्रयोग मांगरोल बारा में ही किया गया था। राइट टू द रिकॉल का प्रयोग पहली बार मांगरोल बारा में किया गया था दोस्तों। आगे चलिए मित्रों, 1942 के अंदर, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय कोटा प्रजामंडल के सदस्यों ने नाथूलाल जैन के नेतृत्व में कोटा नगर प्रशासन पर अधिकार कर लिया। ऐसा कोटा में दूसरी बार हुआ। एक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, एक प्रजामंडल, दोनों बार कोटा नगर प्रशासन पर जनता का अधिकार हुआ। अब देखिए जो 1942 का होता है, इसमें हमारे अभिनरी का, सॉरी नयनूराम शर्मा कहाँ चले गए? नयनूराम शर्मा चौदह अक्टूबर 1941 को नयनूराम शर्मा की हत्या कर दी जाती है दोस्तों। क्या कर दी जाती है? हत्या कर दी जाती है। यह इंपॉर्टेंट चीज है। और यह था आपका कोटा प्रजा मंडल। अच्छा क्वेश्चन यहां से आपको देखने को मिल सकता है। यहां से एक जानकारी और दे दूं, द्वितीय अधिवेशन भी हुआ था इसका।
द्वितीय अधिवेशन आपके आरबीएससी एनसीईआरटी में जानकारी नहीं है इसकी, लेकिन मैं दे देता हूं। द्वितीय अधिवेशन की अगर हम बात करते हैं तो वो 1941 में हुआ था। 1941 के अंदर अध्यक्षता अबिन हरि ने की थी। अबिन हरि ने इसकी क्या की थी? अध्यक्षता की थी दोस्तों। 1942 में जो कोटा प्रजामंडल है उसके अध्यक्ष मोतीलाल जैन बन गए थे। समझ गए यहां से? यह है दोस्तों। और जो यहां पर उत्तरदायी शासन की स्थापना होती है वो होती है 1948 में। 1948 भीम सिंह ने अबिन हरि के साथ मिलकर लोकप्रिय सरकार बनाने का क्या दिया था? जनता को आशीर्वाद दिया था। अबिन हरि उस समय थे क्या? कोटा प्रजामंडल के अध्यक्ष बन गए थे वापस। पहले मोतीलाल जैन बने, फिर अबिन हरि बन गए थे। ये कोटा प्रजामंडल। अगला प्रजामंडल आता है शाहपुरा प्रजामंडल दोस्तों। शाहपुरा प्रजामंडल 18 अप्रैल 1938, 18 अप्रैल 1938 माणिक्यलाल वर्मा के प्रयास से लादूराम व रमेश चंद्र ने शाहपुरा प्रजामंडल की स्थापना की थी। देखिए यहां पे माणिक्यलाल वर्मा के हैं प्रयास, जबकि रमेश चंद्र ओझा, लादूराम व्यास, अभय सिंह डांगी, इन्होंने की थी दोस्तों अध्यक्षता, क्या स्थापना दोस्तों, जिसका प्रथम अध्यक्ष बनाया गया था अब्बेमल डांगी को। किसको बनाया गया था? अब्बेमल या अब्बे सिंह डांगी को दोस्तों। इसके अलावा जो 1945 के अंदर अध्यक्ष है वो गोकुल लाल असावा बने थे इसके। गोकुल लाल असावा इसके क्या बने थे? अध्यक्ष बनाए गए थे गोकुल लाल असावा 1945 के अंदर दोस्तों। चौदह अगस्त उन्नीस को शाहपुरा के राजा सुदर्शन देव ने गोकुल लाल असावा के नेतृत्व में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की दोस्तों, चौदह अगस्त उन्नीस के दिन। समझ गए यहां पे। अब देखिए नोट, शाहपुरा पहली रियासत थी जहां पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना हुई। शाहपुरा वो रियासत है जहां पर सबसे पहले पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना है वो की गई दोस्तों। उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर कोटा, सिरोही और किशनगढ़, ये 1938 में शाहपुरा है, अगले साल उन्नीस सौ उनचालीस आता है, उसके अंदर कोटा, सिरोही और किशनगढ़ तीन प्रजामंडलें बनी थी। और ये कोई दिक्कत नहीं है आपको, मैं आगे एक साथ बता दूंगा इनको। ये था हमारा शाहपुरा प्रजामंडल। अगला जो हमारे प्रजामंडल आता है मित्रों वो आता है सिरोही प्रजामंडल, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रजामंडल। यहां से भी आपको क्वेश्चन है वो एग्जाम के अंदर देखने को मिल सकता है सिरोही प्रजामंडल से। सिरोही राज्य में गोविंद गुरु व मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में राजनीतिक जागृति का संचार पहले ही हो चुका था। जो जनजातीय आंदोलन हुए ना उनके द्वारा दोस्तों, समझे यहाँ पे। सिरोही राज्य तात्कालिक मुंबई प्रांत की सीमा पर स्थित था, अतः यह राजनीतिक जागृति का कार्य मुंबई में रहने वाले सिरोही के प्रवासी कार्यकर्ताओं ने किया था दोस्तों, समझे यहां से। अप्रैल 1935 मुंबई में वर्दी शंकर त्रिवेदी, भीम शंकर शर्मा, समर्थलाल सिंधी आदि ने मिलकर प्रवासी सिरोही प्रजामंडल की स्थापना की है। 16 अप्रैल 1935 को मुंबई के अंदर प्रवासी सिरोही प्रजामंडल की स्थापना हुई, जिसके संस्थापक वर्दी शंकर शर्मा व समर्थलाल भीम शंकर शर्मा ये थे दोस्तों। समझे यहां से। वैसे आपको बताऊं तो 1934 के अंदर मुंबई में ही सिरोही प्रजामंडल की स्थापना होती है। 1934 के अंदर बंबई के अंदर सिरोही प्रजामंडल की स्थापना हो जाती है दोस्तों। समझे आप यहां पे वर्दी शंकर, समर्थलाल शर्मा, भीमशंकर इन्होंने की थी, लेकिन सफल नहीं रहा। अगले साल 1935 के अंदर प्रवासी सिरोही प्रजामंडल की स्थापना की। इसके बाद दोस्तों जो प्रवासी सिरोही प्रजामंडल है इसका श्री गोकुल भाई भट्ट को इसका क्या है नेतृत्व सौंपा गया था दोस्तों। इसके बाद आगे चलिए मित्रों, 22 जनवरी 22 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को गोकुल भाई भट्ट ने सिरोही प्रजामंडल की स्थापना करके उत्तरदायी सरकार की मांग की। अब आया दोस्तों, अब आया आपका सिरोही प्रजामंडल कब? उन्नीस सौ उनचालीस में। किसके द्वारा? गोकुल भाई भट्ट के द्वारा। ये गोकुल भाई भट्ट वही है जिनको हम राजस्थान का गांधी कहते हैं, राजस्थान के गांधी इन्हीं को कहा जाता है दोस्तों। ये भी अच्छा क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है, राजस्थान के गांधी गोकुल भाई भट्ट को ही कहा जाता है दोस्तों। समझे यहां से। मई 1940 में सरकार ने प्रजामंडल को क्या दे दी? मान्यता। प्रजामंडल को जो मान्यता दी गई है वो 1940 में दी गई है दोस्तों। उन्नीस सौ उनचालीस में एक सार्वजनिक सभा होती है इनकी सिरोही के अंदर, जिस पर सरकार है वो लाठीचार्ज करते हैं, गोकुल भाई भट्ट को बुरी तरह पीटा जाता है, जिसकी आलोचना महात्मा गांधी करते हैं दोस्तों। अब देखिए प्रजामंडल की प्रथम जयंती, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, सिरोही प्रजामंडल की प्रथम जयंती। ये देखिए प्रथम जयंती की अगर हम बात करते हैं तो ये मनाई गई थी जनवरी 1941 में। जनवरी 1941 के अंदर प्रथम जयंती मनाई गई थी। कहां पर मनाई गई थी ये भी तो बन सकता है ना क्वेश्चन, आबू रोड पे। कहां पे? आबू रोड में दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 4 दिवसीय प्रदर्शनी थी, लगभग 800 महिलाओं ने इसमें भाग लिया था। कितनी? 800 महिलाएं हैं उन्होंने इसमें भाग लिया था, जिनमें विमला देवी, कांताबेन ये क्या थी, प्रमुख थी दोस्तों। और इसी जयंती के बाद जो प्रजामंडल है इसकी लोकप्रियता बढ़ जाती है दोस्तों। समझिए, ये था आपका सिरोही प्रजामंडल। आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको आज की क्लास एक बार कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।